नमस्कार KKR News में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आरती बढ़ते हैं खबरों की और हरदा में पुल्ल सदिक्षक मनीश कुमार अगरवाल और अतिरिक्त पुल्ल सदिक्षक गजिंडर सिंग वर्दमान के निर्दी शनुसार सुवेदार वर्षा गौर एवं ठाना स्टाप दोरा 20 बहानों पर चालानी कारवाही करते हुए 8,250 रुपए का समन्शुल्क बसूला वहीं पटाकी की आवाज करने वाली बुलेट सहें दो पईया वहानों पर चालानी कारवाही की गई इस दोरान बिना हेलमेट तीन सवारी मोबाइल फोन पर बात करते हुए वहान चलाते हुए पाए गए चार पईया वहानों में बिना सीट बैल्ट बिना नमबर प्लेट एवम माल वहानों में ओवर हाइट वहानों प्रेसर होरन वाले वहानों पर चालानी कारवाही की गई याताया थाना प्रवारी सुवेदार वर्शा गौर्ण ने बताया कि यह कारवाही आगी भी जारी रह तेज आवास वाले साइलेंसर या मोडिफाइट साइलेंसर वहानों में ना लगाए अगर ऐसा पाया जाता है तो ऐसे दो पईया वहानों पर 1,000 रुपए का जुरुमाना एबं साथ ही साइलेंसर की जबती की जाएगी इसी के साथ शहर में यातयाद विवस्ता एवं पार्किंग विवस्ता ठीक करने है तू स्टेट बैंक चौराया और टॉक चौराये के बीच लगी दुकानों एवं फुलकी चार्ट के ठेलों को सड़क के बाजू में लगवाया जाएगा घंटागर चौरा हाit शिवाजी चौक गडेश चौक पर मार्की पार्किंग विवस्ता ठीक की गई सड़कों पर लगे आव विवस्तित वहानों को विवस्तित करने पार्क करवाये गया इस दोरान बार-बार अनॉंस्मेंट करने के बाद भी आविवस्तित रूप से पार्क किये और अपना चार पईय वहान रोड से ना हटाए जाने वाले चालकों के वहानों के वील लॉक किये गए संपून करभाई में सुविदार के साथ ASI मुहन सिंग प्रधान आरक्षक महिश शर्मा आरक्षक नीरज तिवारी अभिशेक साथ होस्यार सिंग एवम हम रहा थाना स्टाप को पस्तित रहा हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्स्ट्राइब करना ना भूले